नमस्कार, live cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर महागठबंधन की सरकार हो या फिर बीजेपी हो, उस पर निशाना साधने का एक भी मौका नहीं छोड़ते हैं। आए दिन बता दें कि प्रशांत किशोर नीतीश सरकार पर या फिर तेजस्वी यादव को खरी खोटी सुनाते ही रहते हैं। इस बार प्रशांत किशोर ने ट्वीट करते हुए नीतीश कुमार पर निशाना साधा है और वो क्या कुछ लिखते हैं ट्वीट में, आइए आपको बताते हैं। दरअसल उन्होंने लिखा है, प्रधानमंत्री बनने का सपना लेकर देश भर में घूम रहे नीतीश जी के पास उड़ीसा रेल दुर्घटना में हताहत हुए बिहार के लोगों की मदद के लिए समय नहीं है। कोरोना के बाद भाजपा की मदद से इनको किसी तरह बयालीस सीटें मिल गई थी। अब अगले चुनावों में कोई नाम लेने वाला नहीं बचेगा। तो देखिए, इस तरीके से प्रशांत किशोर ने नीतीश कुमार पर तंज कसा है और कहा कि जैसे वो प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं और देश में सबसे बड़ा रेल हादसा जो हुआ है, बालासोर रेल हादसा, उसको लेकर चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने कहा कि जो लोगों की मृत्यु हुई है, बिहारियों की जो मौत हुई है, इस पर नीतीश कुमार उनसे मिलने तक पहुंचे नहीं हैं। अब उनका आगे क्या होगा, क्योंकि जहां वो एक तरफ प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं, लेकिन जहां बुरे तरीके से बिहारी फंसे हुए हैं या फिर जिन बिहारियों की वहां पर मृत्यु हुई है, एक बार उन्हें देखने तक नहीं गए हैं, तो ऐसे बिहार के मुख्यमंत्री देश के प्रधानमंत्री बनने का सपना कैसे रखते हैं। तो देखिए, ये इसको लेकर प्रशांत किशोर ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधा है और कहा है कि कोरोना के बाद तो किसी तरह भाजपा की मदद से उनको बयालीस सीटें मिल गई थी, लेकिन अब क्या होगा, अगले चुनाव में क्या होगा, क्योंकि जैसे उन्होंने किया है उस, उसमें अब कोई उनका नाम लेने वाला भी नहीं बचा है। नीतीश जी के पास उड़ीसा रेल दुर्घटना में हुए हताहत के लिए जो बिहारी वहां पर फंसे हुए थे उनकी मदद करने के लिए वो वहां पर नहीं पहुंच पाए। इसको लेकर ही प्रशांत किशोर नीतीश कुमार को सुना रहे हैं और बता दें कि कैसे नीतीश कुमार इन दिनों विपक्षी एकजुटता में भी लगे हुए हैं और कहीं ना कहीं वो रास्ता अपना क्लियर करने में लगे हैं कि जो उन्होंने एक सपना देखा है देश का प्रधानमंत्री बनने का, तो वो सपना कहीं ना कहीं सच हो जाए, इसको लेकर ही रास्ता जो है वो तरासा जा रहा है। और इसको लेकर ही चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर जो है वो नीतीश कुमार को कह रहे हैं कि इतना बड़ा रेल दुर्घटना हो गया, उड़ीसा रेल दुर्घटना हो गया, लेकिन जो बिहारी वहाँ पर हुए, जो जिन बिहारियों का वहाँ पर हताहत हुआ है उनके मदद के लिए वो वहाँ नहीं पहुँचे, उनके पास समय नहीं था इतना। तो जब बिहारी को बचाने के लिए, उनके मदद करने के लिए वो वहाँ नहीं पहुँच सकते हैं, तो ये कैसे सपना देख रहे हैं कि वो देश का प्रधानमंत्री बन सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए, प्रशांत किशोर ने नीतीश कुमार पर तंज कसा है, एक भी मौका नहीं छोड़ते हैं। तेजस्वी यादव को भी खूब सुनाते हैं और नरेंद्र मोदी की जो सरकार है उस पर भी खूब बोलते हैं, जब भी मौका मिलता है तब बोलते ही रहते हैं। और जो बिहार के लोग हैं उनकी आंख खोलने की कोशिश करते हैं कि आप लोग ऐसे आंख बंद करके लोगों पे भरोसा जता देते हैं, अपने वोटों का दुरुपयोग करते हैं, तो आप लोग भी संभल जाइए। और एक बार फिर से जैसे उन्हें मौका मिला वो नीतीश कुमार को खरी खोटी सुनाने लगे। खबर में बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।